आज हम देखेंगे कुछ ऐसे गोल्डन टिप्स जो आपको हमेशा स्वस्थ रखने में आपकी सहायता करेंगी। तो इसमें सबसे पहले है नंबर एक, अपने दिन की शुरुआत मैजिक वाटर के साथ करें। मैजिक वाटर बनाने के लिए रात को एक बर्तन लें, दो से ढाई लीटर का। उसमें एक नींबू काट कर पाँच से सात टुकड़े खीरे के, बीस पत्तियाँ पुदीने की डालकर रख दें। सुबह को सबसे पहले वही वाटर पिएँ। हो सके तो पूरा दिन वही पानी पिएँ। इससे आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी और पेट भी अच्छे से साफ होगा। बॉडी को अंदर से अच्छे से क्लीन कर देगा ये मैजिक वाटर। सुबह का नाश्ता सात ए एम से दस ए एम तक खा लें। सुबह के नाश्ते में हैवी खाना खाएं, प्रोटीन और कैलोरी से भरपूर पेट भरकर खाएं। दोपहर का नाश्ता थोड़ा हल्का खाएं। शाम का नाश्ता और हल्का खाएं सेवन पी एम से पहले, याद रखें। दोपहर का खाना खाने के बाद लगभग आधा घंटा आराम करें। नंबर तीन है, शाम का खाना खाने के बाद लगभग आधा घंटा तक पैदल चलें। नंबर चार है, रात को लगभग दस बजे तक सो जाएं। नंबर पाँच है, चौबीस घंटे में एक बार अपने भगवान को ज़रूर याद करें, चाहे कोई भी कंडीशन हो। नंबर सिक्स है, सोने से पहले फेस को अच्छे से साफ पानी से धो लें और कोई अच्छी कंपनी का मॉइस्चराइज़र या बादाम का तेल अच्छे से मालिश करें फेस पर। इससे फेस अच्छा ग्लो, फेस पर अच्छा ग्लो आएगा और त्वचा बच्चों जैसी कोमल दिखेगी। नंबर सेवन, अगर आपके फेस पर सफ़ेद दाग या बहुत से दाग धब्बे हैं तो सुबह सुबह अपने मुंह की लार लगाएं। गारंटी के साथ आपके फेस के सारे दाग धब्बे गायब हो जाएंगे, पर टाइम लगेगा, लगभग छः महीने। ऐसा करें और मुझे बताएं, क्योंकि मैं भी ऐसा ही करती हूँ। याद रखें कि कुछ खाना नहीं है, ना कुछ पानी पीना है, पहले लार लगानी है फेस पर, उसके बाद आप खा सकते हैं। खाना खाने से आधा घंटा पहले अपनी प्यास के अनुसार पानी पिएं, फिर खाना खाएं और खाना खाने के लगभग चालीस मिनट बाद पानी पिएं। इससे ना आपको गैस बनेगी, ना डाइजेशन सिस्टम गड़बड़ होगी और ना ही आपका वज़न बढ़ेगा। नंबर नाइन, अपने खाने में आंवला का अचार ज़रूर शामिल करें।
दुनिया दुनिया में जितने भी अचार हैं, उनमें सबसे ऊपर आंवला का अचार आता है। ये आपके सेहत के लिए बहुत लाभदायक होता है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो कि आपकी त्वचा के लिए भी बहुत लाभदायक है। नंबर टेन, सर्दियों में इस तरीके से चाय बनाकर पिएँ। एक बर्तन में पानी लें, दो गिलास, उसमें दस पत्ते तुलसी के डालें, सौंफ डालें आधा चम्मच, अदरक डालें, काला नमक और चाय पत्ती और चीनी, इन सबको डालकर गैस पर रख दें। दो गिलास का डेढ़ गिलास हो जाए। दूध डालकर दो मिनट तक फिर उबाला दें और अपने घर में सबको पिलाएँ और आप भी इंजॉय करें। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।